Hello traders and welcome to the studio members. HDFC bank को आज के दिन हमने ट्रेड किया था और अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में हमने एचडीएफसी बैंक को शॉर्ट साइड की तरफ ट्रेड करने के लिए था। काफ़ी लोगों ने ट्रेड किया, हमने खुद भी एचडीएफसी बैंक को ट्रेड किया। हालांकि कोई बहुत बड़ा हमें प्रॉफिट देखने को नहीं मिला क्योंकि मूव ही नहीं हुआ। सो पंद्रह सौ या सोलह सौ रुपये का कुछ का प्रॉफिट हमने इसके अंदर बुक किया था। जो मेन चीज़ आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे, मदर कैंडल के कॉन्सेप्ट को समझेंगे। एक जो नॉर्मल मदर कैंडल्स होती है ना, उससे हट करके अगर हमें एडवांस देखना है तो हम किस तरह से देखेंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए दो लाइन्स हमने यहाँ पर रख रखी जिसमें से नीचे वाली जो हमारी लाइन है वहाँ से हमने प्राइस को ट्रेड किया था। उम्मीद ये थी कि अगर प्राइस हमारा ये जो लेवल है, अगर इस लेवल के नीचे ब्रेकआउट दिखा देगा मॉर्निंग में तो एक ठीक ठाक मूव दिखेगा। ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं। सो ओके, ESPRESSO ESPRESSO का आप लोग चाहो तो अकाउंट ओपन करवा सकते हो। बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं जो अदर ब्रोकर्स में ना मिल करके यहाँ पर आपको मिल सकती हैं। नेक्स्ट मंथ से हमारी जो वर्कशॉप स्टार्ट हो रही है उसका फ्री एक्सेस आपको, क्योंकि वो फ्री वर्कशॉप होगी, फ्री क्लासेस होंगी, तो उसका भी एक्सेस आपको हमारी तरफ से मिलेगा फ्री। सो आज के जो हमारा ट्रेड है उसका जो ओवरऑल तो प्रॉफिट हमारा eighteen hundred sixty seven rupees का प्रॉफिट, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। One thousand eight hundred sixty seven rupees, लगभग तीन हज़ार का रिस्क था, वन इस टू वन भी हमको नहीं मिला, मूव ही नहीं किया। ऑर्डर बुक में देखिए जो ओवरऑल हमारी क्वांटिटीज़ थी आठ सौ तीस क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। एंट्री जो हमने इसके अंदर ली थी one five nine seven point double five पर थी। इसको भी एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। Okay, one five nine seven point double five पर एंट्री थी एंड प्रॉफिट जो हमने बुक किया one five nine five point three zero पर प्रॉफिट बुक किए थे। सो वापस से पोजिशन ऑर्डर बुक, क्या हो गया, ओके पोजिशन बुक में चलते हैं। So one eight six seven point five zero का ओवरऑल हमारा प्रॉफिट है। सो कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट नहीं, लेकिन हाँ ये जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है इसके पीछे के लॉजिक्स क्या हैं, क्या रीज़न है, हमारी रीडिंग क्या रही, ये इंपॉर्टेंट है। प्रॉफिट कभी कम कभी ज़्यादा कभी लॉस, ये सब चलता रहता है, है ना। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और जो एक एक चीज़ हम बताएंगे ना, ये कुछ ऐसा नहीं है कि किताबी बातें हैं या कहीं से पढ़ करके हम आपको जस्ट सिर्फ बोल दे रहे हैं, ये सब लाइव मार्केट की चीज़ें, तो बहुत ध्यान से चीज़ को देखिएगा। लास्ट ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था फार्मा सेक्टर का था, ग्लेनमार्क का, तो करीब सोलह सत्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट उस दिन हमको मिला था। और आज देखिए अट्ठारह सौ रुपये का प्रॉफिट मिला है। यह फ़र्क सिर्फ इसी वजह से आता है अगर प्राइस मूव करेगा, क्योंकि उस दिन जो हमको मूव मिला था ना वो दो परसेंट से ज़्यादा का मूव कैच किया था हम लोगों ने। सो ठीक ठाक प्रॉफिट देखने को मिला। आज देखिए H D F C bank के अंदर स्टॉप लॉस कितने रुपये का, आप इसी से अंदाज़ा लगाइए, सिर्फ मालूम नहीं होता है, लेकिन मार्केट बंद होने के बाद में हम लोग ये एनालिसिस कर सकते हैं। स्टॉप लॉस के लिए हम इसलिए बोले क्योंकि देखिए one five nine seven point five five पर एंट्री, one six zero one point one five पर हमारा स्टॉप लॉस। आप देखोगे तो करीब चार रुपये का हमारा स्टॉप लॉस आ रहा है पूरा, मतलब सोलह सौ रुपये के स्टॉक के अंदर तीन रुपये सत्तर पैसे का स्टॉप लॉस। और ये किस वजह से ना, वोलेटिलिटी देखिए इसके ऊपर थोड़ा डिपेंड करेगा कि सोलह सौ रुपये का है तो इसके ऊपर छः रुपये सात रुपये आठ रुपये के स्टॉप लॉस लगाएंगे ही लगाएंगे। फाइनली हमें देखना तो प्राइस एक्शन ही पड़ेगा और कैंडल से छोटी छोटी फॉर्म हो रही है, वोलेटिलिटी ही नहीं है, तो स्टॉप लॉस कहाँ पर आ गया, यहीं पर हम लोग रखेंगे स्टॉप लॉस। ये जो फर्स्ट ग्रीन कैंडल है इसके ऊपर हमने थोड़ा सा रख दिया, चाहते तो इस स्विंग पर भी रख सकते थे, लेकिन काफ़ी छोटा स्टॉप लॉस हो रहा है। ये थोड़ी ना कि सोलह सौ रुपये के स्टॉप लॉस में टेक्निकली सही है, लेकिन अगर हम इस तरह से देख रहे हैं तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा यहाँ तक हमने अपनी कोशिश की रखने की। हाँ, स्टॉप लॉस छोटा था क्योंकि वोलेटिलिटी नहीं थी। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या है, आप लोग एक चीज़ देखिए, जिस मदर कैंडल की हम लोग बात कर रहे थे, एक ये हमारी कैंडल बनी, बड़ी कैंडल। एक्चुअली क्या किया है, प्रीवियस वीक में जो सबसे बड़ी कैंडल बनी है वो ये वाली कैंडल बनी। इसके बाद में तो छोटी छोटी कैंडल्स कई सारी फॉर्म हुई है, लेकिन जो बड़ी वाली हमारी कैंडल बनी, अब अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग है तो उसको क्या करना चाहिए ना, क्योंकि ये जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है मंडे के दिन, मतलब इस वीक में ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, लास्ट टू लास्ट वीक की कैंडल्स हमारी ये वाली कैंडल्स हैं, और लास्ट वीक की जो कैंडल्स की परफॉर्मेंस रही है ये एवरेज परफॉर्मेंस रही है H D F C bank के अंदर, क्योंकि प्राइस ने हमारी इस बड़ी वाली कैंडल को अप साइड की तरफ तोड़ने की कोशिश की, बट प्राइस मेरा नीचे की तरफ गिर गया। समझ रहे हैं, जो बड़ी वाली हमारी कैंडल है, प्राइस ने इसे अप साइड की तरफ तोड़ने की कोशिश की, बट प्राइस हमारा अगेन हमारी रेंज के अंदर ही ट्रेड करने लगा करके, और यहीं कहीं क्लोज हो गया। अब हम ये देख रहे हैं कि अगर, अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग है तो इस बड़ी वाली कैंडल के ऊपर अगर प्राइस हमारा निकला था, अगर जाना है तो इसके ऊपर चला जाना। वापस से प्राइस हमारा इस रेंज के अंदर क्यों आ गया, इस बड़ी वाली कैंडल के अंदर क्यों आ गया। यहाँ पर ड्राइंग्स उतनी परफेक्ट नहीं है, अभी चार्ट्स पर जब हम लोग चलेंगे तो एक एक कैंडल वहाँ पर समझ में आएगी आपको। और फिर से हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं ये जो ये वाली कैंडल थी, एक्चुअली इसने मदर कैंडल फॉर्म की थी, और आज हमको प्राइस इस बड़ी वाली मेजर कैंडल के नीचे ट्रेड होता हुआ दिखाई दिया। सो इस वजह से हमने इसको ट्रेड किया था। अभी चार्ट्स पर चलिए, देखिए H D F C bank है, day time frame, and day time frame के बाद में लाइन्स चलिए डिलीट कर देते हैं। अब देखिए पूरा ये जो एक जोन बना हुआ था, इसको प्राइस ने एक वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिखाया, प्राइस ने वॉल्यूम के साथ तोड़ दिया, उसको ब्रेक कर दिया। ये बड़ी सी कैंडल बनी, काफ़ी बड़ी कैंडल है ये, ये वाली देखिए, क्योंकि हाई वोलेटाइल कैंडल है, ये काफ़ी बड़ी कैंडल है, वॉल्यूम में इसलिए ये इंपॉर्टेंट बन जाती है। अब प्राइस को क्या करना होगा, हमारी इस बड़ी वाली कैंडल को ब्रेक करना होगा। देखिए लॉजिक लगाइए, प्राइस को आप समझने की कोशिश कीजिए, रीड करिए क्या कर रहा है। प्राइस का एक्शन देखिए किस तरह के प्राइस बन रहे हैं। यहाँ कोई इंडिकेटर तो हम लोग यूज़ कर नहीं रहे, सिंपली वॉल्यूम और प्राइस को ही कंबाइंड करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ग्रीन कैंडल्स तो फॉर्म हो रही हैं, बट किस तरह से। फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर की जो कैंडल है इसने मदर कैंडल फॉर्म की, ठीक है, हम इसको मार्क कर लेंगे। अब अगर मदर कैंडल है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स देख लीजिए किस तरह की वॉल्यूम मेरी गिर रही है, और प्राइस ने हाई वॉल्यूम के साथ इस मदर कैंडल को ब्रेक कर दिया। समझते चलिएगा, एक हाई वॉल्यूम के साथ हमारी इस मदर कैंडल को, आप इस लाइन को डिलीट कर दो, प्राइस ने एक मदर कैंडल को ब्रेक किया। अब आप बताइए, मदर कैंडल के अकॉर्डिंग प्राइस अगर किसी एक रेंज को ब्रेक कर रही है तब तो ये स्ट्रांग हो गया ना, क्योंकि मदर कैंडल का हाई ब्रेक हो गया। अब प्राइस ने अप साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा दिया है और यहाँ पर वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो गए, जैसे कि यहाँ पर देखिए वॉल्यूम बढ़ी है। अगर कोई प्राइस हाई वॉल्यूम के साथ किसी लेवल को ब्रेक कर रहा है तो एक्सपेक्टेशन ये होती है कि प्राइस उस लेवल के ऊपर सस्टेन होगा, बट यहाँ पर देखिए प्राइस सस्टेन नहीं हुआ है, यहाँ से सीधे ये नीचे की तरफ गिर गया।
देख पा रहे हैं हमारी रेंज के अंदर प्राइस आ गया। जिस लेवल को इसने ब्रेक किया था ऊपर की तरफ, उस रेंज के अंदर की तरफ आकर के ट्रेड कर रहा है। क्या हम कह सकते हैं कि ये जो मदर कैंडल हमारी बनी है, जिस मदर कैंडल के ऊपर प्राइस ने ब्रेकआउट किया था, अगेन उसी मदर कैंडल के अंदर आकर के प्राइस ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर प्राइस क्या कर रहा है, हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट तो कर दिया, बट ये जो बाइंग्स की वॉल्यूम आ रही है इसके अंदर, जो बुलिश वॉल्यूम्स आ रही हैं, ये कम है। कम होने के साथ साथ क्या हो रहा है कि प्राइस ने यहाँ पर भी देखिए इनसाइड बार बना दी, समझ पा रहे हैं, इनसाइड बार बन गई। अब देखिए इंटरनल स्ट्रक्चर्स फॉर्म हो रहे हैं, मतलब स्ट्रक्चर्स के अंदर स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं। एक तो ऑलरेडी ये मदर कैंडल थी, अब देखिए मदर कैंडल के अंदर मदर कैंडल फॉर्म हो रही है। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये जो बड़ी वाली कैंडल है इसने भी एक फॉर्मेशन फॉर्म कर दी यहाँ पर, मतलब अब ये ग्रीन वाली कैंडल का भी लो मेरे लिए सपोर्ट हो गया और इस वाली कैंडल का भी लो मेरे लिए एक सपोर्ट हो गया। अब देखिए प्राइस क्या कर रहा है। मॉर्निंग में जब ये ओपन हुआ है, क्योंकि एक दिन पहले फ्राइडे के दिन प्राइस ने इस वाले सपोर्ट को ब्रेक करने की कोशिश की थी। बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, समझ में नहीं आ रहा है तो दूसरी बार ये वीडियो देख लेना आप, आपको क्लियर हो जाएगा, क्योंकि बहुत सिंपल है। खुद से आप देखिए कि अगर ये मेरी मदर कैंडल बनी हुई है, हम बार बार आपको समझा रहे हैं, अगर ये मेरी मदर कैंडल बनी है और प्राइस ने इसको वॉल्यूम के साथ ब्रेक कर दिया तो ये ऊपर चला जाए, ये वापस इस रेंज के अंदर क्या करने आ गया। और यहाँ पर देखिए अगेन एक मदर कैंडल फॉर्म हो गई ना, ये वाली। अब अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना है तो कम से कम इस रेंज के अंदर अगर ये आकर के ट्रेड करा तो इससे बाहर तो निकले, इससे बाहर तो जा ही नहीं रहा है, ये फिर से हमारी इस रेंज के अंदर आ गया। क्या हम लोग इसे ये पता लगा सकते हैं कि कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत हमें वीक लग रहा है, थोड़ा बहुत वीक लग रहा है। अब फिर से देखिए क्या किया है इसने, इस वाली मदर कैंडल के अंदर एक और मदर कैंडल फॉर्म कर दी और उसका ब्रेकआउट ये नीचे की तरफ करने की कोशिश कर चुका है फ्राइडे के दिन, और आज इसकी ओपनिंग ही नीचे की तरफ हो गई है। और अब जो टेस्ट बचता है वो हमारी सबसे लास्ट वाली मदर कैंडल का है ना, सेकंड लास्ट मदर कैंडल का। अगर प्राइस स्ट्रांग है, अगर ये स्ट्रांग है तो देखिए इसके लिए हमें सपोर्ट पॉइंट्स देखने पड़ेंगे। प्राइस अगर मेरा स्ट्रांग है तो वो कौन सी जगह है जहां से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा सकता है। पहली ये, दूसरी ये, तीसरी ये। अगर प्राइस इस वाली जगह से अप साइड की तरफ नहीं जा रहा है तो कहीं ना कहीं इसके अंदर सेलिंग के सिम्टम्स हमको नजर आ रहे हैं और बाइंग के सिम्टम्स नजर नहीं आ रहे हैं। हम बाई नहीं कर सकते इसको, बाइंग हम तभी करेंगे जब प्राइस हमारा इस लेवल के ऊपर की तरफ निकलेगा। जैसे ही प्राइस ने हमारी इस वाली कैंडल के नीचे मूवमेंट दिखाया, हमें समझ में आ गया कि प्राइस रेजिस्ट हो रहा है, प्राइस रेजिस्टेंस लेकर के नीचे की तरफ गिर रहा है, क्योंकि जब ये अप साइड की तरफ जा रहा है तो इसकी वॉल्यूम्स कमज़ोर हो रही हैं। यहाँ पर देखिए ये वॉल्यूम्स कमज़ोर हो रही हैं और प्राइस हमारा नीचे की तरफ, और फिर से देखिए नीचे की तरफ। ये तो आज कैंडल बनी, आज की कैंडल है ना, तो हमें कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर वॉल्यूम्स कम है या ज़्यादा? हमें ये थोड़ी ना मालूम था कि 29 को 18 से भी कम वॉल्यूम्स आ जाएंगे। एक्सपेक्टेशन तो ये थी कि प्राइस अपना एक सपोर्ट ब्रेक कर रहा है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स आएंगे, लेकिन मार्केट की कंडीशन आप देख ही रहो। अब देखिए इसके नीचे प्राइस ने क्या मूव दिखाया, मतलब फोर्टीन ऑफ नवंबर के नीचे जैसे ही प्राइस ने फाइव मिनट की इस वाली कैंडल के नीचे आकर के मूव दिखाया 1598 के नीचे। हमने कहा कि इसके नीचे शॉर्ट सेलिंग कर दो, स्विंग्स के हमारे स्टॉप लॉस रहेंगे। सेम ट्रेड हमने भी किया और वही यही वाला स्टॉक हमने सभी लोगों को ट्रेड भी कराया। जब प्राइस यहाँ कहीं मूव कर रहा था, शायद इस वाली जगह पर या पंद्रह सौ तिरानबे या कुछ ये वाली जगह थी, तभी हमने कह दिया था कि अब प्रॉफिट बुक करके निकल जाओ क्योंकि अच्छा नहीं लग रहा है ये स्टॉक। कुछ प्रॉफिट करके, मतलब ऐसा भी नहीं कहा था कि पूरी क्वांटिटीज़ निकाल दो, कुछ जो प्रॉफिट्स हैं वो बुक कर लो और फिर होल्ड करो, वेट करो। फिर जब प्राइस हमने देखा कि ऊपर की तरफ जाने लगा तो ये वाली जो कैंडल बन रही थी यहाँ पर सारी क्वांटिटीज़ हमने बुक करवा दी। तो ओवरऑल कुल मिलाकर के अगर हम देखें तो आज प्रॉफिट में ही निकले हैं, भले ही थोड़ा प्रॉफिट है लेकिन है वो प्रॉफिट है हमारा 1800 के आसपास का। प्राइस हमारा अगर नीचे की तरफ जा रहा है तो कम से कम 1580 रुपये तक का अगर ये लेवल हमें दिखा देता ना तो मज़ा आ जाता। नहीं फाइव फिफ्टीन एटी तक दिखाता तो ये 1585 तक दिखा देता। काफ़ी अच्छे टारगेट पॉइंट्स होते हैं। मूव नहीं किया मार्केट ने। अब आप चाहे जितनी अच्छी एनालिसिस कर लो, चाहे जितना भी अच्छा स्टॉक उठा लो, अगर वो मूव नहीं करेगा ना तो मज़ा आएगा ही नहीं फिर। और इसको प्रैक्टिस कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा एक स्टॉक, दो, तीन, चार, पाँच स्टॉक्स के ऊपर जितना हो सके अभ्यास कीजिए। नेक्स्ट मंथ से जो वर्कशॉप हमारी स्टार्ट हो रही है, फ्री वर्कशॉप होगी, वो हर महीने के लास्ट सैटरडे को होगी, उसका भी एक्सेस आपको मिल जाएगा। अकाउंट ओपनिंग का जो लिंक है एस्प्रेसो का वो डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो, उसको हम आपको शेयर कर देंगे। So thanks and we will meet again.